हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? आज हम शुरू करने जा रहे हैं पाठ पंद्रह, विराम चिन्ह। क्या कहता है ये पाठ? विराम चिन्ह क्या होते हैं? इनका प्रयोग कैसे किया जाता है? आइए पाठ पढ़कर समझते हैं। आओ चर्चा करें। विराम चिन्हों का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है? विराम चिन्ह कौन कौन से हैं? चर्चा कीजिए। इस चित्र को देखिए। प्रियंका, रात हो गई है, अब तुम ठहरो मत, जाओ। प्रियंका, रात हो गई है, अब तुम ठहरो मत, जाओ। दिए गए दोनों ही वाक्यों में एक जैसे शब्दों का प्रयोग किया गया है, लेकिन दोनों के अर्थ अलग-अलग हैं। इसका कारण है उसमें लगा अल्प विराम। विराम चिन्ह की परिभाषा, वाक्य में लिखते समय रुकने का संकेत देने वाले चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। कुछ प्रमुख विराम चिन्ह। पूर्ण विराम, इसे वाक्य के समाप्त होने पर लगाया जाता है, जिसका चिन्ह यह है। जैसे मैं असम में रहती हूँ। अल्प विराम, इसे वाक्य के बीच में कुछ समय रुकने के लिए लगाया जाता है, इसका चिन्ह यह है। जैसे मोहन, नवीन, सुरेश, रिया आज घूमने जाएंगे। विस्मय आदि बोधक, इसे आश्चर्य, दुख, खुशी आदि भावों को दर्शाने के लिए विस्मय सूचक शब्द के बाद लगाया जाता है। इसका चिन्ह यह है। जैसे वाह, यह कितना सुंदर फूल है। प्रश्नवाचक, इसे प्रश्न पूछने वाले वाक्यों के अंत में लगाया जाता है। इसका चिन्ह यह है। जैसे आप क्या कर रहे हैं। पाठ पढ़कर हमने सीखा, वाक्य में रुकने के लिए विराम चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। वाक्य में लिखते समय रुकने का संकेत देने वाले चिन्हों को विराम चिन्ह कहते हैं। पूर्ण विराम, अल्प विराम, विस्मयादि बोधक, प्रश्नवाचक ये प्रमुख विराम चिन्ह हैं। विराम चिन्हों के चिन्ह इस प्रकार हैं। पूर्ण विराम, अल्प विराम, विस्मयादि बोधक, प्रश्नवाचक। धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में।